Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के साथ maggi के omelet की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए maggi का omelet बनाने के लिए हमें किन किन सामग्री की आवश्यकता है देख लेते हैं। Maggi के omelet बनाने के लिए सबसे पहले हम maggi बना करके तैयार कर लेंगे। उसके लिए एक पैन रखें, एक गिलास पानी ऐड करें, उसके बाद नूडल्स डाल दें, maggi ऐड कर देंगे। पानी के साथ एक बार मिक्स कर दें। अब maggi में उबाला गया है तो इसमें maggi मसाला ऐड कर दें और इसे भी एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब maggi को हम पकने देंगे। तो maggi पकने में चार मिनट लगे हैं। तो यहाँ पे देखिए maggi बन करके तैयार है। गैस ऑफ कर देंगे। अब एक अलग बोल लेंगे, उसमें अंडे तोड़कर डाल लेंगे। यहाँ पे मैं दो अंडे यूज़ कर रही हूँ, आप क्वांटिटी ज़्यादा या कम कर सकते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे हरा मिर्च, चार बारीक कटा हुआ हरी मिर्च है, एक मीडियम साइज़ बारीक कटा हुआ प्याज, स्वाद अनुसार नमक, वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर, कलर के लिए ऑप्शनल है। आप यहाँ पे अपने मनपसंद वेजिटेबल्स भी यूज़ कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसी में ऐड करेंगे maggi बनाया हुआ। ध्यान रहे कि maggi में ग्रेवी ना हो। अब maggi और अंडे को अच्छे से फेंट लेंगे, एक बार अच्छे से मिक्स कर लें। अब गैस ऑन करेंगे, एक पैन रखें, उसमें दो स्पून ऑयल डालें। यहाँ पे मैं मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। पैन गर्म हो चुका है तो इसमें अब हम इस बैटर को डाल देंगे और स्पून की सहायता से चारों तरफ से फैला देंगे बराबर। हल्का अंदर से सिक जाए तो इसे हम पलट देंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रहेगा। ये देखिए इस एक तरफ से पक चुका है तो अब इसे हम दूसरी तरफ पलट देंगे। अब एक तरफ से पक चुका है, दूसरी तरफ पलट दें। गैस का फ्लेम लो कर दें। तो यहाँ पे देखिए maggi का omelet बन करके तैयार है। इसे टमाटो सॉस के साथ गर्मा गर्म सर्व करें। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और अगर इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर वीडियो की सबसे पहले नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना ना भूलें। Thank you for watching videos.